हेलो एवरीवन, आज की रेसिपी है ladi pav my way homemade pav. और इसके लिए शुरुआत करेंगे जो आपका एक्टिव ड्राई यीस्ट है इसे ब्लूम करने से। Half a cup lukewarm water, one teaspoon sugar, one teaspoon active dry yeast लेकर एक मिक्सचर बनाइए। पानी ना ज़्यादा ठंडा हो ना ज़्यादा गर्म, एकदम नीम गर्म होना चाहिए, गुनगुना पानी। ऐसे पानी में ही यीस्ट ब्लूम करता है, अदरवाइज़ आपका जो यीस्ट है ज़्यादा ठंडे या गर्म पानी में डेड हो जाएगा और फिर कोई फ़ायदा नहीं है। इस मिक्सचर को कुछ 10 से 15 मिनट के लिए ब्लूम होने के लिए गर्म स्थान पर रखें। एक बर्तन में मैं ले रही हूँ हाफ़ कप के मेजरमेंट से छः कप मैदा, क्योंकि ये हाफ़ कप का मेजरमेंट है तो टोटल तीन कप मैदा मैंने लिया है। स्वाद के हिसाब से नमक डालिए और ये जो यीस्ट का मिक्सचर है ये अच्छी तरह ब्लूम हो चुका है, फ्रथी हो चुका है। इस तरह के झाग दिख रहे हैं तो इस्तेमाल करें, झाग नहीं नज़र आ रहे हैं तो यानी कि आपको ये मिक्सचर डिस्कार्ड करना पड़ेगा, फिर दोबारा मिक्सचर बनाना पड़ेगा। ये मिक्सचर एकदम सही है, इसमें झाग नज़र आ रहे हैं तो ये मिक्सचर मैं अभी ऐड करूँगी फ्लावर में। और एक अच्छा आटा गूंदना है, बिल्कुल रोटी बनाने जैसा। और एडिशनल जो भी आपको चाहिए लिक्विड, आप दूध और पानी दोनों का ही इस्तेमाल कर सकते हो। मैं पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, बट कोशिश कीजिए ये भी नीम गर्म या रूम टेम्परेचर हो, ठंडा पानी या बहुत गर्म पानी नहीं लेना है। आटा लगा लीजिए बहुत हल्के हाथों से, बट एकदम सॉफ्ट एंड फ्लेक्सिबल आटा आपको लगाना है। आटा ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप उसे छोड़े और वो फैलने लगे, शेप होल्ड कर पाए ऐसा आप आटा लगाइए। और इसके बाद यहाँ टू टेबल स्पून मैंने नॉर्मल रिफाइंड ऑयल डाला है, आप चाहें तो बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बाद हल्के हाथों से ये सारा का सारा जो फैट है ये इस आटे में फोल्ड कर लीजिए। ध्यान रखिए आपको आटे पे काम करना है, पर बहुत ताकत से नहीं, एकदम हल्के हाथों से इसको स्मूथ दिखने वाला फ्लेक्सिबल स्ट्रेचेबल आटा तैयार कर लीजिए। और आटा बहुत सॉफ्ट मत लगाइएगा, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, रोटी जैसा आटा एटलीस्ट होना चाहिए। एक बोल को अच्छे से ग्रीस कर लें, इसमें इस आटे को प्रूव होने के लिए रखा जाएगा और ग्रीस करना ज़रूरी है वरना ये आटा राइज होते हुए सारा चिपक जाएगा। अच्छे से इसे टक कर लीजिए, स्मूथ बॉल बना लीजिए और इसके जो टॉप सरफेस है इसको भी थोड़ा सा ग्रीस कर दीजिए ऑयल से। और अब इसको इस बोल में रख दीजिए, कवर कीजिए क्लिंग फिल्म या किसी थाली से और किसी गर्म जगह जगह पर, प्रेफरेबली प्री हीटेड माइक्रोवेव में इसे एटलीस्ट आधा घंटा या जब तक ये देखने में दुगना हो जाए इसको फर्स्ट प्रूविंग के लिए रखेंगे। मैं यहाँ पे जो मेरा पैन है जिसमें मैं पाव बनाऊंगी इसको लाइटली ग्रीस कर रही हूँ। थोड़ी बहुत तैयारियाँ शुरू से करके रखेंगे तो काम एकदम मैनेज रहता है। ये फर्स्ट प्रूविंग इसकी हो चुकी है, देखिए दुगने से भी ज़्यादा ये हो गया है, फूल गया है। अब इसको हल्के हाथों से पंक्चर कर लीजिए।
और इसके बाद बिल्कुल हल्के हाथों से ही इसे डील कीजिए, छुड़ा लीजिए इसे चारों तरफ से और हल्के हाथों से इसका फिर से एक बॉल बना लीजिए। ये आटा बहुत सॉफ्ट बनता है, एकदम रुई जैसा नरम। और इसका अब हम आगे शेप करेंगे, इस डो से पाव बनाएंगे। तो ये जितना डो है ना, इसको मैं एक लॉग का शेप दे रही हूँ सो that मैं बराबर क्वांटिटी के पाव बना सकूँ। आप चाहें तो वे भी कर सकते हैं इसको, you know wait करके आटा ले सकते हो, बट ऐसे हाथों से भी हो जाता है। मैंने सारे आटे का लॉग बनाया, उसको दो में डिवाइड किया है और फिर इसको चार में डिवाइड करूँगी और फिर वो जो चार जो हो जाएंगे छोटे-छोटे पीस, इनको भी काट कर दो में डिवाइड करूँगी। तो that ways इस पूरे आटे से मुझे सिक्सटीन पीसेस मिलने वाले हैं, यानी कि सिक्सटीन ladi pav तैयार होंगे। मैं सारे आटे को अभी काट कर तैयार कर लेती हूँ और इसके बाद जो मेरा तैयार किया हुआ पैन है उसमें ये पाव अरेंज करना शुरू करेंगे। मैं यहाँ पर आपको एक टिप देना चाहूँगी कि अगर आप स्क्वायर टिन पैन यूज़ कर रहे हैं, जैसे मैं एक स्क्वायर टिन इस्तेमाल कर रही हूँ, तो आप you know two into two या थ्री इंटू थ्री या फोर इंटू फोर या फाइव इंटू फाइव इस तरह के मेजरमेंट में पाव बनाइए तो वो देखने में भी अच्छे लगते हैं और बहुत अच्छी तरह इवनली बेक हो जाते हैं। आप जो साइज़ है वो जितना मैंने लिया है इससे कम या ज़्यादा रख सकते हैं, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आता है। सिर्फ जो साइज़ है वो कम या ज़्यादा होता है, नथिंग एल्स। इस तरह से हर एक बॉल को टक कर लीजिए, स्मूथ राउंड बॉल बना के आप इसको लाइन कर दीजिए आपका बेकिंग टिन पर। मैं फोर बाय फोर ले रही हूँ, four this way and four that way. इस तरह से इस टिन में सोलह पाव मैं अरेंज करूँगी। पाव को अरेंज करते हुए ध्यान रखिएगा कि इनके बीच में बहुत ज़्यादा स्पेस मत छोड़िएगा। स्पेस थोड़ा तो रहेगा ही, बट बहुत ज़्यादा ज़्यादा छोड़ देंगे तो ये अच्छी तरह से ladi pav का रूप नहीं ले पाएंगे। सारे बॉल स्मूथ करके मैं अभी इस टिन में अरेंज कर लूँगी और इसके बाद ये जो पाव हैं ये जाएंगे सेकंड प्रूविंग के लिए। प्रूविंग यानी कि फूलने की प्रक्रिया, तो ये दोबारा फूलेंगे और बिल्कुल जब तक वो शेप ना आ जाए जो हमें चाहिए तब तक इसको हम प्रूव करेंगे और उसके बाद फिर से ये बेकिंग के लिए जाएंगे। और प्रूविंग की प्रक्रिया जो है, प्रूविंग का प्रोसेस एटलीस्ट थर्टी मिनट्स के लिए आप कर सकते हैं या तब तक जब तक आपको इनका जो साइज़ है वो डबल दिखे। मैंने सारे पाव बना लिए हैं और अब इसको सेम क्लिंग फिल्म से मैं कवर करूँगी और इसको सेकंड प्रूविंग के लिए रखूँगी। Around thirty to thirty five minute में ये पाव फिर से फूल गए हैं, दुगने से ज़्यादा हो गए हैं। अब ये जाएंगे बेक होने के लिए और आप इनको बेक होने के लिए रखें। उससे पहले आप इनको दीजिए मिल्क वॉश, ये मैंडेटरी है, तभी इससे इससे ना इसके ऊपर अच्छा कलर आएगा। अच्छे से मिल्क वॉश दे देने के बाद ये जाएगा प्री हीटेड ओवन में।
180 डिग्री सेल्सियस पे 15 टू 20 मिनट्स के लिए बेक होने को। प्री हीट कीजिएगा आपके अवन को at 180 degree Celsius for at least 10 minutes. Pav हो गए रेडी और इसके बाद तुरंत गर्मा गर्म pav पे बटर स्मीयर कीजिए अच्छी तरह। बटर आप स्मीयर करते हैं तो इट इंश्योर्स कि आपके pav एक तो सॉफ्ट बने रहेंगे, दूसरा ये खाने में बहुत यमी हो जाते हैं। सारे pav के ऊपर, गर्मा गर्म pav के ऊपर मैं बटर स्मीयर कर रही हूँ। और इसके बाद एक इंपॉर्टेंट टिप, आप जब pav के ऊपर बटर स्मीयर कर लेते हैं तो एक साफ़ धुला हैंकी गीला करके आपको इसके ऊपर ढक के रखना है और गीले कपड़े से इसको ढक के रखिए एटलीस्ट थर्टी मिनट्स। थर्टी मिनट्स रखेंगे तो बहुत अच्छे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे और उसके बाद आप इसे खा सकते हैं। ये बिल्कुल बेकरी स्टाइल सॉफ्ट pav आपके बनकर तैयार हैं। Enjoy them with keema pav, bhaji pav, यानी pav तो यही हो गया, make keema with it, bhaji with it, या फिर आप इसका वड़ा pav भी बना सकते हैं। Do give this recipe a try, you would love it. Enjoy.